Hello dosto mera name है अंकित और तिलक लगा के स्वागत करता हूं आपका mechanical guru यूट्यूब चैनल पर। आज है भाई लोग संडे और जैसा कि आप लोग जानते हैं हर संडे मैं लेके आता हूं आपके लिए JOB UPDATE. बहुत अच्छी खबर आ रही है, आरआरबी जेई के बाद, एसएससी जेई के बाद DSSSB JE और एई का OFFICIAL NOTIFICATION हमारे पास आ चुका है। Delhi subordinate service selection board की तरफ से assistant engineer, junior engineer का नोटिफिकेशन निकला हुआ है। New Delhi municipal council, municipal corporation of Delhi, Delhi urban shelter improvement board की तरफ से junior engineer, assistant engineer का फुल नोटिफिकेशन, डिटेल नोटिफिकेशन हमारे पास आ चुका है। डिटेल में इसी के बारे में बात करते हैं, भैया क्या है खास, क्या खास नहीं है, reservation किसको मिलने वाला, एग्जाम किस तरीके से होने वाला है, हर चीज बताता हूं। बस आपको आखिरी तक बने रहना पड़ेगा मेरे साथ। मेरा नाम है अंकित, आप देख रहे हैं mechanical guru. चलिए करते हैं इस वीडियो को शुरू। भाई लोग DSSSB की तरफ से नोटिफिकेशन आया है junior engineer का, आरआरबी जेई एसएससी जेई के बाद junior engineer कितनी सारी पोस्ट निकल रही है। इसी बात में लाइक रखते हैं 2500 लाइक्स का। लाइक के काले बटन को ठोक के नीला जरूर कर देना जाने से पहले, और लाइक हम कंप्लीट करेंगे तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा इसी तरह का अच्छा अच्छा कंटेंट आपको लगातार बना के देते रहने के लिए। भाई लोग जैसा मैंने बताया DSSSB की तरफ से, delhi subordinate service selection board की तरफ से नोटिफिकेशन आया है। 264 पोस्ट निकली हुई है assistant engineer, junior engineer की, जिसके लिए आप all over india से, पूरे भारत से अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फॉर्म स्टार्ट हो रहा है इस महीने की 30 तारीख से, 30/1/2019 से फॉर्म स्टार्ट हो रहा है, चलने वाला है मार्च तक, 1/3/2019 तक ये फॉर्म खुला रहेगा। कौन कौन सी पोस्ट निकली हुई है, किस किस लिए हम अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन सी ब्रांचेस एलिजिबल है, उस बारे में बात करते हैं। सबसे पहले है post code seven by nineteen, junior engineer electrical की पोस्ट है, कुल मिलाकर 27 पोस्ट है, जिसमें से अनरिजर्व्ड है 12। Delhi urban shelter improvement board की तरफ से यह पोस्ट निकली हुई है। be BTech electrical और मैकेनिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया। be BTech mechanical वाले freshers अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है तो आप अप्लाई बिल्कुल कर सकते हैं। be BTech mechanical और इलेक्ट्रिकल वाले, जबकि DIPLOMA मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल वालों यहाँ पे आपके लिए 2 साल का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। DIPLOMA के बाद 2 साल का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। be BTech में कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। सैलरी बयालीस सौ, बयालीस सौ ग्रेड पे के हिसाब से पे स्केल होने वाली है नौ हजार तीन सौ, नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड से थर्टी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड के बीच, जहां पे बेसिक आपकी स्टार्टिंग होने वाली है पैंतीस हजार चार सौ, थर्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड आपको स्टार्टिंग मिलेगा, plus T A, D A, H R A, हर तरह के अलाउंसेस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। एज लिमिट की बात करें तो 18 से 27 साल एज लिमिट रखी गई है। रिलैक्सेशन है SC ST वालों के लिए। तो भाई लोग यहाँ पे जो पोस्ट निकली हुई है, पोस्ट कोड है seven by ninety, junior engineer electrical, B BTech electrical mechanical freshers apply कर सकते हैं। इसके बाद है post code six by ninety, junior engineer civil की पोस्ट है, कुल मिलाकर इकसठ, सिक्सटी वन पोस्ट है, अनरिजर्व्ड है 8, लेकिन ओबीसी में यहाँ पे 45 पोस्ट है। DUSIB में यानी कि Delhi urban shelter improvement board की तरफ से ये नोटिफिकेशन आया है। DIPLOMA सिविल प्लस 2 साल का एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। DIPLOMA में सिविल के साथ 2 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है।
बी बीटेक सिविल वालों का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, फ्रेशर है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप बी बीटेक सिविल वाले हैं तो कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, अगर आप फ्रेशर हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सैलरी यहाँ पे वही 35,400 से स्टार्टिंग होगी, plus T A D H R A सब मिल जाएगा। बयालीस सौ ग्रेड पे की ये जॉब है। एज लिमिट 18 से 27 साल रखी गई है। इसके बाद है post code five by nineteen junior engineer civil की पोस्ट निकली हुई है एनडीएमसी यानी कि न्यू दिल्ली म्युनिसिपल काउंसिल की तरफ से। कुल मिलाकर 33 पोस्ट निकली हुई है, अनरिजर्व्ड है चार, ओबीसी के लिए 27 पोस्ट है। यहाँ पे DIPLOMA सिविल वाले बस अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। अगर आपके पास DIPLOMA है सिविल में तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस आपके लिए यहाँ पे नहीं मांगा गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सैलरी वही बयालीस सौ ग्रेड पे के हिसाब से thirty five thousand four hundred plus T A D H R A वगैरह आपको मिल जाएगा। एज लिमिट यहाँ पे अठारह से तीस साल, एटीन से थर्टी ईयर्स रखी गई है। इसके बाद की पोस्ट के बारे में बात करते हैं। पोस्ट कोड है four by nineteen junior engineer electrical की पोस्ट है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली में कुल मिलाकर बीस पोस्ट है, अनरिजर्व है ग्यारह। बी बीटेक हो आप इलेक्ट्रिकल से तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया, freshers अप्लाई कर सकते हैं। जबकि DIPLOMA इलेक्ट्रिकल वालों को दो साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे कंपलसरी रखा गया है। वही बयालीस सौ ग्रेड पे की ये जॉब है। एज लिमिट मैक्सिमम सत्ताईस साल रखी गई है, सत्ताईस साल ज्यादा आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए, रिलैक्सेशन है reservation वालों के लिए। पोस्ट कोड है three by nineteen junior engineer civil की पोस्ट है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली में सबसे ज्यादा एक सौ तीन पोस्ट है, अनरिजर्व है फिफ्टी फोर, जनरल वालों के लिए चौवन पोस्ट है। डिग्री है बी बीटेक सिविल वाले अप्लाई कर सकते हैं। DIPLOMA सिविल है आपके पास प्लस दो साल का एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बी बीटेक में कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, DIPLOMA में दो साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। यहाँ पे भी एज लिमिट सत्ताईस साल मैक्सिमम रखी गई है, वही बयालीस सौ ग्रेड पे की ये जॉब है। इसके बाद पोस्ट कोड है two by nineteen assistant engineer की पोस्ट है, एई सिविल की, एमसीडी में यानी कि म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली में सिर्फ बी बीटेक सिविल वाले अप्लाई कर सकते हैं और दो साल का एक्सपीरियंस भी यहाँ पे कंपलसरी रखा गया है। बी बीटेक के बाद एज लिमिट तीस साल रखी गई है। फोर्टी सिक्स हंड्रेड ग्रेड पे की ये जॉब है, यानी कि forty four thousand nine hundred basic starting होगी, plus T A D H R आपको मिल जाएगा। आखिरी में पोस्ट कोड है one by nineteen assistant engineer electrical की पोस्ट निकली हुई है एमसीडी के अंदर ही। बी बीटेक इलेक्ट्रिकल प्लस दो साल का एक्सपीरियंस है आपके पास तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। फोर्टी सिक्स हंड्रेड ग्रेड पे की ये जॉब है, फोर्टी फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड स्टार्टिंग मिलेगा, plus T A D H R A आपको मिल जाएगा। एज लिमिट यहाँ पे मैक्सिमम बत्तीस साल रखी गई है। अब अगर हम एज रिलैक्सेशन के बारे में बात करें तो एस सी एस टी वालों को पांच साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया है, ओबीसी वालों को तीन साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया है। As per government of Delhi S C S T OBC वालों को reservation यहाँ पे मिलने वाला है। फॉर्म भरने की फीस सौ रुपए रखी गई है। S C S T women candidates के लिए कोई भी फीस नहीं रखी गई। एग्जाम का सेंटर आपको सिर्फ दिल्ली एनसीआर में मिलने वाला है।
ओबीसी, अगर आप ओबीसी वाले हैं तो सिर्फ दिल्ली के ही ओबीसी वाले एलिजिबल है ओबीसी में reservation लेने के लिए। भाई लोग reservation में SC ST वाले reservation के लिए एलिजिबल तो है ही, लेकिन SC ST में किसे reservation मिलने वाला है, वो एक जजमेंट हुआ था, दीपक कुमार ने केस किया था 2012 में, उसके जजमेंट के हिसाब से SC ST वाले एलिजिबल हैं इन पोस्ट के लिए, reservation के लिए बेसिकली। लेकिन SC ST वाले हैं, आप माइग्रेंट हैं या फिर अगर आप SC ST वाले हैं, यूनियन टेरिटरी से किसी बिलोंग करते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा बहुत बड़ा जजमेंट है जिसे आपको पढ़ना पड़ेगा। इसके लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। इसके अलावा कुछ न्यूज़पेपर में आर्टिकल छपे थे जजमेंट आने के बाद, तो उनकी भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे रहा हूं, आप वहां पे जाके देखिए, पढ़िए, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। एग्जाम की स्कीम के बारे में बात करें तो टीयर वन और टीयर टू दो पार्ट में एग्जाम होने की पूरी संभावना है। टीयर टू तब होगा जब बहुत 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 सारे एप्लीकेशन आएंगे। आप एक से ज्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन ऐसा हो सकता है कि एक ही दिन में दो या उससे ज्यादा पोस्ट के लिए एग्जाम हो जाए, तो आप एक ही पोस्ट के लिए एग्जाम में बैठ पाए, तो आप एक से ज्यादा पोस्ट के लिए तो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन हो सकता है कि एग्जाम एक ही दिन में दो से या दो से अधिक पोस्ट के लिए हो जाए। अब अगर हम सिलेबस के बारे में बात करें तो भैया अगर बहुत कम एप्लीकेशन आते हैं, सिर्फ टीयर वन एग्जाम होता है, तो टीयर वन एग्जाम का पार्ट ए में आपसे general awareness, general intelligence, reasoning, numerical ability, इसके अलावा इंग्लिश हिंदी के कुछ सवाल जवाब आपसे किए जाएंगे। इसके अलावा पार्ट बी में टीयर वन में दो पार्ट में होगा, पार्ट ए का मैंने बता दिया, पार्ट बी में आपके डिसिप्लिन से रिलेटेड आपसे सवाल पूछे जाएंगे जो कि मल्टीपल चॉइस रहेगा। अगर बहुत सारे एप्लीकेशन आते हैं तो टीयर टू एग्जाम होगा। टीयर टू एग्जाम होता है तो इसमें पार्ट ए जो रहेगा इसका सिलेबस सेम है टीयर वन की तरह, लेकिन भाई लोग जो पार्ट ए होने वाला है ये इसका लेवल थोड़ा हाई रहेगा, इसका लेवल थोड़ा हाई होने वाला है, इसमें general awareness, FT, reasoning, English वगैरह के क्वेश्चन आने वाले हैं। इसका पूरी स्कीम, इस एग्जाम की पूरी स्कीम अगर टीयर टू भी होता है तो इसकी पूरी स्कीम OFFICIAL NOTIFICATION में दे दी गई है। स्कीम बताता हूं, टीयर टू अगर एग्जाम होता है तो कोड नंबर 119 और 219 यानी कि assistant engineer की अगर पोस्ट रहती है तो दो घंटे का पहला पार्ट जो होगा उसमें दो घंटे का पेपर होगा, 200 क्वेश्चन आने वाले हैं। इसका सिलेबस तो मैंने आपको बता ही दिया है, लेकिन जो सेकंड पार्ट होने वाला है तीन घंटे का होने वाला है, 200 क्वेश्चन आने वाले हैं, 250 नंबर का पेपर होने वाला है। सब्जेक्ट से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस आने वाले हैं जिसमें वेटेज 80% दिए जाने वाला है। इसके अलावा डिस्क्रिप्टिव पेपर होने वाला है, इंग्लिश ऐसे राइटिंग वगैरह आने वाला है जिसमें 20% वेटेज दिया गया है। यह assistant engineer की पोस्ट के लिए मैं बता रहा हूँ। junior engineer के पोस्ट के लिए अगर टीयर टू एग्जाम होता है तो पार्ट ए में जैसा मैंने बताया 200 नंबर, 200 क्वेश्चन और वो जो सिलेबस मैंने बताया वही रहेगा। लेकिन पार्ट टू में दो घंटे का पेपर होगा, 200 क्वेश्चन आएंगे जिसमें आपका क्वालिफिकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन यानी कि डिसिप्लिन से रिलेटेड क्वेश्चन आने वाले हैं। डेढ़ सौ नंबर के क्वेश्चन आने वाले हैं, 75% वेटेज यहाँ पे दिए जाने वाला है। और सेकंड इंग्लिश और इंग्लिश से रिलेटेड कुछ सवाल जवाब आपसे किए जाएंगे, 50 नंबर का ये पेपर होने वाला है, 25% वेटेज इसमें दिया जाने वाला है। तो यह पूरा है स्कीम एग्जाम का अगर टीयर टू एग्जाम होता है तो।
भाई लोग यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट बात है, टीयर वन और टीयर टू अगर दोनों होता है तो टीयर वन क्वालिफाइंग नेचर का होने वाला है और फाइनल जो सिलेक्शन होने वाला है टीयर टू के मार्क्स के बेसिस पर यहाँ पे होने वाला है। तो भाई लोग ये पूरा डिटेल में मैंने आपको नोटिफिकेशन बता दिया। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो जरूर इसे लाइक करना भाई, इसे शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ और उनको भी बता दो भाई DSSSB में OFFICIAL NOTIFICATION आ चुका है junior engineer का। साथ में फॉर्म भरते हैं, जाना पड़ेगा दिल्ली एग्जाम देने के लिए क्योंकि एग्जाम का सेंटर सिर्फ दिल्ली एनसीआर में हमको मिलने वाला है। और mechanical guru यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब भी कर लो क्योंकि मैं आपके लिए रोज ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो लेके आता रहता हूँ। बहुत जल्दी हम लोग मिलेंगे भाई लोग। जय जवान जय किसान।